नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं मार्केट इतना गिरा क्यों। देखिए उसके ऊपर कई रीज़न है। पहला रीज़न है कि मार्केट में इतना हाई बन गया था इसलिए मार्केट गिरा है, ठीक है। और जो दूसरा जो रीज़न है, कोरोना वायरस जो है उसकी मतलब ये फिर से मतलब बढ़ रहा है, बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसीलिए सुनाई में दे रहा है कि सुनने में देखिए आ रहा है कि कुछ जगह लॉकडाउन लगेगा और कुछ जगह लॉकडाउन लग गया है, ऐसा सुनने में आ रहा है। अभी ये अफवाह है कि क्या है ये तो अभी कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन अभी देखिए ऐसा लग रहा है कि मार्केट में गिरावट और आ सकती है, ठीक है। और क्योंकि इतना देखिए हम अगर बात करें पिछले कुछ तीन चार महीने से तो मार्केट में बहुत भयंकर तेज़ी देखने को मिली थी, ठीक है। अगर हम जून अगर हम मई अप्रैल से देखें, मतलब मई में तो मार्केट बहुत दबा के गिरा था। अगर हम अप्रैल से देखें तो अप्रैल से भी मार्केट बहुत ज़बरदस्त मतलब तेज़ी से ग्रोथ किया है, ठीक है। इतना ज़बरदस्त तेज़ी किया है कि देखिए निफ्टी फिफ्टी कहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि प्रॉफिट बुकिंग तो होगा ही, ठीक है, लेकिन लॉकडाउन जो है वो ज़्यादा नहीं लगेगा, पहले जैसा लॉकडाउन नहीं रहेगा। अब उस कई लोगों को चिंता ऐसी है कि अरे यार अभी माल हम बेच देते हैं, ऐसा करते हैं कि जब लॉकडाउन का सिचुएशन अगली बार हुआ था ऐसा, फिर से वैसा हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि फिर से वैसा होगा। हाँ, कुछ कुछ जगह जहाँ ज़्यादा रस है, जहाँ ज़्यादा पब्लिक है, वहाँ पे आपको लॉकडाउन की सिचुएशन देखने को मिल सकती है। हर जगह लॉकडाउन नहीं होने वाला है, ठीक है। और अगर देखिए माना जा रहा था कि कुछ ट्रेन चालू हो गई इसीलिए प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा ट्रेनें चालू हो गई है इसीलिए हो रहा है। और बहुत ज़्यादा ट्रेनें रद्द भी की जा रही हैं, कैंसिल भी की जा रही हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप अगर प्रॉफिट में अगर हो तो आप स्टॉप लॉस लगा के बैठे रहें, आपका लॉस ना हो और उतने पे आप निकल जाएं, ठीक है। और दूसरी चीज़ है जिनको भारी लॉस हो रहा हो, ठीक है, तो वो अभी कुछ भी ना करें। अगर वो इनकम करने वाले हैं, उनको ऐसा लगता है कि मेरा बस खाली खर्चा इसी से चलता है, तो वो क्या करें, वो जिसमें थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी वो निकाल सकते हैं, ठीक है। और मतलब भारी लॉस करके आप यहाँ पे निकालिएगा नहीं। हाँ, आपने अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है, आपको ऐसा लगता है कि ठीक है भाई इतने लॉस में मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, तो ठीक है आप उतना लॉस बुक कर सकते हैं। और जो मतलब एक स्टॉक मार्केट में एसआईपी के थ्रू वो निवेश करते हैं, जैसे हमारे कुछ ऐसे इन्वेस्टर हैं कि जो एसआईपी के थ्रू मतलब स्टॉक में, स्टॉक मार्केट में वो कुछ कुछ स्टॉक चुन के उसमें एक सिस्टमेटिक ढंग से वो अपना मंथली का एक वहाँ पे पैसा डालते हैं, ठीक है। तो वो ऐसा करें कि वो कंटिन्यू रखें, उनको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आप प्रॉफिट में हो रहे हो तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए। अब अगर आप लॉस में हो तो आप डरिए नहीं, क्योंकि पहले जैसा सिचुएशन नहीं होने वाला है कि निफ्टी सात हज़ार आठ हज़ार पे पहुँच जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। तो आप डरिए नहीं, आप बस खाली जो अच्छे अच्छे स्टॉक हैं आपको गिरावट में दिखे तो आप उसको ख़रीद लीजिए, ठीक है। और आप यहाँ पे देखिए निफ्टी बैंक चार सौ पाँच सौ चौरासी पॉइंट गिरा है, जो कि ये दोपहर में तो बहुत ही ज़्यादा गिरा हुआ था, ठीक है, लगभग छः साढ़े छः सौ के करीब ये गया था। और अगर हम यहाँ पे देखिए खोल के देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना, देखिए निफ्टी बैंक ज़बरदस्त गिरा था, आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त यहाँ पे इस स्टॉक में गिरावट आई थी। और देखिए आपको सबसे ज़्यादा चीज़ें क्या करनी है कि आप जितने मार्केट, देखिए मार्केट में जो जो स्टॉक लॉकडाउन के बाद भागे हैं तेज़ी से, ठीक है, उन उन स्टॉक की आपको एक लिस्ट बनानी है और लिस्ट बना के आप एकदम रेडी रखिए। जैसे ही मार्केट रिकवरी में आए वैसे ही आप वहाँ पे एंट्री ले लीजिए। या तो आप ऐसे कर सकते हैं, देखिए जो एसआईपी करते हैं, क्योंकि देखिए निवेशक हर तरीके के होते हैं, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर हर तरीके के होते हैं। देखिए पहले पहले जो लोग होते हैं रिटेल निवेशक, जो छोटे निवेशक होते हैं, वो क्या करते हैं कि थोड़ा-थोड़ा उनके पास पैसा रहता है, उसी का वो टर्नओवर वो करते रहते हैं, ठीक है, अपनी जॉब भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, उसमें करते हैं, ठीक है। और दूसरा वैसे छोटे निवेशक होते हैं जो केवल स्टॉक में कुछ कुछ अच्छे स्टॉक चुन लेते हैं और उसमें वो एसआईपी के मतलब एक सिस्टमेटिक ढंग ढंग से वो उसमें पैसा डालते हैं, ठीक है। एक एसआईपी समझ लीजिए, एसआईपी के थ्रू वो मतलब पैसा डालते हैं, ठीक है, म्यूचुअल फंड के थ्रू नहीं, वो डायरेक्ट स्टॉक में ही डालते हैं, ठीक है। वैसे इन्वेस्टर हैं। और जो तीसरे इन्वेस्टर होते हैं कि जिनका मार्केट से घर बार चलता है, वो खाली मार्केट से ही पैसे बनाते हैं, ठीक है, और मार्केट से पैसे बनाते हैं उसी के हिसाब से उनका घर परिवार चलता है, ठीक है। और जो चौथे इन्वेस्टर होते हैं वो होते हैं बड़े इन्वेस्टर, वो उन्हीं के ऊपर मार्केट का खेल होता है, ठीक है। तो देखिए, हम लोग छोटे इन्वेस्टर हैं, हम लोगों को क्या है कि भाई ठीक है, मेरा इतना ज़्यादा लॉस हो रहा है तो मैं उसके हिसाब से अपना मैनेज करूँगा, ठीक है। तो आपको बस खाली सेम सिंपल यही करना है कि मार्केट में जो लॉकडाउन के बाद अच्छे स्टॉक जो भागे हैं, बहुत तेज़ी से भागे हैं, उनको आप बस यही करना कि नोट डाउन करके आपकी एक लिस्ट तैयार होनी चाहिए कि भाई फिर से अगर लॉकडाउन होगा, फिर से वो स्टॉक गिरेगा नीचे, तो मेरे को फिर से एक बार अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक में लेने के लिए बनेगी, तो उस स्टॉक को मैं फिर से एक बार ले लूँगा, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा और आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, नोट डाउन आपको खुद ही करना रहेगा, नहीं तो मैं खुद एक वीडियो डालूंगा, शायद आपको अगर मिलेगा तो ठीक है, अगर नहीं मिलेगा तो आ, कोई बात नहीं। लेकिन आपको देखिए, अगर सब्सक्राइब आप मेरा चैनल करेंगे तो आपको ज़रूर ही मिलेगा वीडियो, ठीक है। लेकिन फिर भी देखिए, जो मेहनत अगर आप करेंगे और मेरे करने में फ़र्क बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो स्टॉक ज़्यादा भागा हो लॉकडाउन में, आप वो शेयर ज़रूर से ही नोट डाउन करके रखें। जैसे ही मार्केट में करेक्शन आता है, आपको ऐसा लगता है ठीक है भाई अभी लेने जैसा है, तो आप वहाँ पे एंट्री ले लीजिए और थोड़ा-थोड़ा करके ख़रीदेंगे तो वो आपके लिए बहुत ही बेस्ट होगा, ठीक है। और देखिए, दूसरी चीज़ और है कि आपको फार्मा के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, फार्मा कंपनियों के ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा, तभी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट, रिजल्ट मिलेगा। देखिए, लॉकडाउन अगर होता है तो पहली कंपनी फार्मा, ठीक है, केमिकल एंड फार्मा, ये कंपनियां दौड़ेंगी, और दूसरी है IT, ये कंपनियां दौड़ेंगी, और बैंक वगैरह, एनबीएफसी वगैरह सब गिरेंगी, ठीक है। अगर लॉकडाउन होता है तो कि मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग पहले से ही सतर्क रहिए, कुछ ऐसे ही स्टॉक चुन लीजिए IT से, और कुछ ऐसे स्टॉक्स चुन लीजिए फार्मा एंड केमिकल से, ड्रग्स से, ठीक है, जैसे आरती ड्रग्स है, उस पर आप नज़र बनाए रखें। और कुछ कुछ ऐसी मतलब कंपनियां आप अपने हिसाब से देख के, आप चुन के आप एक अच्छी अपॉर्चुनिटी पा सकते हैं, ठीक है। तो आप नज़र बनाए रखिए, मैं ज़्यादा और आपको कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। बस अगर आप प्रॉफिट में हो तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए, अगर आप लॉस में हो तो आप लॉस बुक करके मत निकलिएगा। हाँ, आपको ऐसा लगता हो कि मैं लॉस, इस लॉस से मेरा ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आप लॉस बुक करके निकल सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you friend.